गोड डिवनिंग फ्रेंड स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आप सबको मेरी तरफ से बहुत-बहुत-बहुत बड़ी नमशकार है सस्रीयकाल है और आदाब है ये वीडियो बहुत खास है साहिल सचिन विलॉग्स पे इससे पहले ये वीडियो नहीं बनी है क्योंकि ये एक बहुत ही special product के उपर एक ही product के उपर ये वीडियो बन रही है हमें मौका मिला अभी recent time में NB की factory visit करने का और बहुत बड़ा एक consignment हम लोग लेके आए हैं क्योंकि एक वीडियो में मुझे लगता नहीं है cover होगा या दो में नहीं होगा तीन में भी नहीं होगा बहुत सारी वीडियो बनेंगी पता नहीं कितनी बनेंगी मुझे मौका मिला कि मैं gloves की वीडियो cover कर द कि क्या क्या समान आया है और ही बहुत सारा समान है जो हम लगा पाए वो दिखा रहे हैं review केवल batting glove दोंगे यह देखिए दोस्तों हर model नया और पुराना कोशिश करिए कि model review करें हम batting gloves wicket keeping glove भी जो मिला वो review कर रहे हैं यह kit bag है एक team kit bag है पूरा यह review नहीं होगा इस वीडि वीडियो में यह डफल बैग है यह review नहीं होगा इस वीडियो में केवल only batting glove हम लोग review कर रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं सस्ते से महंगे की तरफ बढ़ेंगे तो सबसे पहला glove मैं जो review कर रहा हूं यह यह है dnb का heritage 6 इसका price है 2000 rupees August 22 का model है MRP आप देख रहे हैं और cut finger to cut finger में यह glove है protection अच्छी है जो भाई budgeted जिनको nb की एक all together different client है एक different customer है जो nb का customer है वो nb से कहीं और नहीं हिलता तो वो भाई जो budgeted range में 2000-2000 या below 2000 की range में batting gloves ढूंडते हैं यह glove उनके लिए perfect है शीप leather में glove है बहुत अच्छी sweating कम आए उसके लिए windows काफी दी हुई है इन्होंने airy windows दी हुई है यह देखिए आप cushioning बहुत अच्छी जीवी है heritage 6 इसका model का नाम है white और silver color में या silver gray में बहुत खूबसरत glove यह लग रहा है दोस्तों आगे बढ़ेंगे अगले glove की तरफ burn वाइट और जो यह metallic blue का kombi है बहुत जबर्दस्त है बहुत प्यारा है बॉन सिरीज में यह glove है यह देखिए अगेन यह भी cut finger gloves है बहुत अच्छी protection है उनसे slightly quality wise better है अगेन sheep leather better quality का sheep leather यूज़ हुआ है थम में cuts दियो है ताकि थम की movement proper ह हो सके और अगर मैं pricing बता हूँ आपको तो 2300 2299 इसका MRP है दोस्तों और आगे बढ़ें अगले glove की तरफ DC 880 just a moment and let me check the price of so अगला glove दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ आपको DC 880 white this orange color और यह exactly black नहीं है I think charcoal color कह सकते हो आप इसको बहुत प्यारा look देते हैं जो यह dots यह देती है यह इसकी जो beautification है उसको enhance कर देती है और again इसमें इसका price अगर मैं आपको बता हूँ तो double to double line model change है quality is the same again thumbnail नहीं आपे cut दिया हुआ है ताकि hands की proper movement हो सके और यहाँ पी जो cuts है इसमें इस particular model में यह three cuts है जो इससे पहले हमने एक model burn model review किया है उसमें two cuts है दोस्तों अब हम आगे बढ़ेंगे TC 760 की तरफ again cut finger glove है protection increase हो गई है आपको देखने से भी लग रहा होगा कि यहाँ पे भी थोड़ा हलका सा यह wide हो गया area finger वाला cushioning बहुत अच्छी है in terms of beautification तो NB new balance का कुछ कहना ही नहीं है TC 760 model name है price 2499 2500 रुपीज again sheep leather में है और cut finger में है थम में थम में भी cuts है ताकि आपका hand का movement properly यह देखिए properly हो सके हर finger हमारी properly move कर सके प्राइज में आपको अलड़ी बता चुका हूँ अगला glove है burn plus देखिए कितना beautiful लग रहा है white this metallic blue और यह silver का जो combination है it's wonderful burn plus model name है again cut finger में है इन्होंने यहाँ पे एक extra cushioning देके या support दी है यहाँ पे ताकि हमारा हाथ जो है वो और अच्छे से move कर सके again sheep leather में है यह glove भी और अगर मैं इसका price आपको बताऊं दोस्तों तो two triple nine three thousand rupees इसका MRP है बढ़ेंगे अगले glove की तरफ that is TC780 यह इनके नए models शूँ होगे दोस्तों आप if I'm not wrong तो यह अभी recently launch हुए है models और इसका price है two three double nine twenty four hundred rupees और बहुत अच्छा अगें अगर मैं यहाँ पर color combination की बात करूँ तो orange को इन्होंने carry forward किया है यहाँ पर यह military color इन्होंने add कर दिया black या charcoal की जगा cut finger में है बहुत अच्छी protection है यहाँ पर यह camo look देने के इन्होंने कोशिश करिए यह graphics देके बहुत ही बहुत ही beautiful glove मुझे यह लग रहा है और again protection wise और जो palm leather है बहुत अच्छा sheep leather यूज़ हुआ है इसमें cuts बहुत अच्छे दियों है ताकि हमारे hands की movement बहुत अच्छे से हो और brand की साथ compare करें तो मुझे लगता है it is very economical very so पढ़ेंगे अगले glove की तरफ यह भी पुराना model है और इसका best part क्या है यह cut finger नहीं है full club है यह और इसका model name है TC pro price है 3499 3500 high quality sheep leather यूज़ हुआ है इसमें velcro बहुत अच्छी quality की यूज़ हुई हुई है protections बहुत अच्छी यूज़ हुई हुई है इसमें international players भी यह same model यूज़ करते हैं if I am not wrong और इसमें भी इन्होंने beautify करने के लिए जो color combi add किया है silver के साथ white silver और जो यह reddish metallic red हम बोल सकते हैं बहुत अच्छा लग रहा है बहुत प्यारा लग रहा है इसमें then दोस्तों हम बढ़ेंगे DC 980 की तरफ DC 980 यह देखे अगें यह cut finger में glove आ गया दोस्तों protection यहां पी increased हो गई है आप देख सकते हैं यह देखें आपको sound आ रही होगा बहुत अच्छे से DC 980 यह model name है और अगर मैं इसकी pricing बताऊं तो ट्रिपल नाइन इसका price है अगें बहुत अच्छा sheep leather यूद हुआ है वेल्क्रो बहुत अच्छी यूद हुई है इसमें और अगर मैं इसको डाल के देखता हूं वीर करके देखता हूं तो यह देखें बहुत अच्छा बहुत comfortable glove लग रहा है यह मुझे पहनने से रही दोस्तों और जो यह नहीं जो यह series लेकिया है इन्होंने इसमें एक ही pattern को follow किया है color combination में जो इनकी traditional models है जो DC यह PC series है उनमें यह color combination यह वाला इन्होंने यूज किया है तो यह model है दोस्तों DC 1180 DC 1180 और इसका price है 3499 शीप leather में यह यूज हुआ है यह देखिया आप इसमें भी पाम में शीप leather यूज हुआ है mostly इन्होंने शीप leather यूज किया है पिटाट में मैंने अभी कोई model देखा नहीं है शायद आगे देखने में मिले और hand की movement बहुत अच्छी होगी इसमें मैं यह glove भी आपको wear करके दिखाता हूं कि कैसा इसका feel आएगा दोस्तों बहुत अच्छा यह देखिए अब यह cut finger नहीं है बट मेरी fingers जो है वो proper move कर रह बुरी finger वाले gloves use करते हैं जो भी respective brands वो use करते हैं ऐसे ही जो मालो Joe Root है या Steve Smith है जो NB के brand ambassadors है जो NB से खेलते हैं sponsored हैं वो शाद cut fingers use करते हैं तो very comfortable glove बिल्कुल भी मुझे awkward या tight या कोई unizziness नहीं लग रही इसमें इसको डालने के बाए और next model जो इनका आता है DC 1280 lightweight glove है बहुत प्यारा glove है बिल्कुल भी मुझे उठाने से बहुत हलका feel हो रहा है और अगर आप चाहें तो मैं इसका आपको weight भी बता सकता हूं नई च गेम weight का है पीजे दोस्तों 170 grams रादर 168 grams में ये glove है बहुत ही light weight मुझे feel नहीं हो रहा कि ये glove ये लो बिल्कुल भी personally मुझे ये cut finger gloves ज्यादा अच्छे लग रहे हैं दोस्तों right मेरी हाथ की fingers की movement ज्यादा easy लग रही है मुझे as compared to the other one जो मैंने पहले डाला इससे but again आपकी प्लेपनी choice है जो भी player जैस जो भी comfort है उनका वो उसके cutting वो glove ले सकते हैं बहुत प्यारा आप देखिए जो इन्होंने beautify किया है ये silver वो लगा के इसमें protection बहुत अच्छी है ये देखिया बहुत अच्छी cushioning यूज हुई हुई है glove में front में जो इन्होंने ये palm leather sorry sheep leather यूज तो double four double nine ये इनकी one of the topest range में से एक है last bedding glove not the least DC players pro देखिए दोस्तों pattern almost same है again sheep leather यूज हुआ है और pricing इसकी है four triple nine मतलब five thousand rupees चलिए इसको भी एक बार हम देखते हैं पहन के हमें ये glove मुझे ये glove कैसा लगता है तो अगें जो मुझे पहली बार में जो अच्छा लगा ये इसकी ये movement है मुझे बहुत प्यारी लग रही है बहुत अच्छी लग रही है बहुत एजली मेरा hand में फिंगर मूव कर रही है और grip बहुत अच्छी आने वाली है बैट की चलो दोनों डालके एक बैट भी देख लेते हैं कैसा है बहुत ही प्यारा बहुत एच्छा फील मुझे ये राट को पकड़ने से आ रहा है तो और अगर मैं इसकी कॉस्टिंग की बाग करूं इस पर्टिक्लर गलव की तो शायर में बता चुका हूँ आपको 4999 इसका MRP है दोस्तों अब ये होगे दोस्तों हमारे पैटिंग लव्स अब मैं आपको फिकली इनके विकेट कीपिंग इनर्स बहुत इन डिमांड रहते हैं ये विकेट कीपिंग इनर्स है विद लेदर जो पाम है वो बहुत अच्छा लेदरेट में यूज हुआ है बहुत अच्छा है कुशनिंग बहुत अच्छी है आई हो इनको यूज करके शायद जो ball है हमें बहुत कम impact पढ़ता होगा हमारे palm पे यह देख सकते हैं आप यहाँ पे यह देखिए यह देखिए दोस्तों बहुत अच्छा जो है इसका quality है then wicket keeping glove TC 1260 यह देखिए दोस्तों बहुत अच्छा इभी high range में है 5000 रुपीज की range में यह wicket keeping glove है बहुत अच्छा soft है finger movements बहुत easy हो रही है और जब मैं inner glove डाल के इसको wicket के पर use करेंगे तो इसकी movement और अच्छी हो जाएगी और comfort level और बढ़ जाएगा दोस्तों यह वीडियो एक exclusive first time sports world या बेगी cricket पर ऐसा हुआ है कि new balance की exclusive gloves की series और इसके पीछे में आपको राज बताओं दोस्तों हम सिरफ एक शू लेने गए थे वहाँ पे और शू हमें नहीं मिना देखें हम क्या कुछ ले आएए यह सिरफ 10% है बहुत बड़ा consignment लेके आए है कि हम दोनों भाईयों की आप कमजोरी लगा लो कि बैड दिखें और हमें पसंद आने चाहिए अगर हमें पसंद आ गए फिर हमें कोई नहीं रोक सकता दोस्तों हम खुद को भी नहीं रोक पाते तो उमीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी चानल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लो बैल आइकन को क्लिक कर लो ता कि आपको नोटिफिकेशन आती रहे बने रहे हमारे साथ ऐसी ही बहुत अच्छी बहुत प्यारी वीडियो के साथ अभी exclusive kit bag के रिव्यूज आने हैं डफल का रिव्यू आएगा डफल विली का रिव्यू आएगा लेगार्ट के रिव्यू है और बैट 9,000 रुपे से लेके 77,000 रुपीज की रेंज के बैट्स के रिव्यूज आने हैं जो आट सब के साथ शेयर होगे तो मिस्स ना हो जाए इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले हमारा इंस्टाग्राम एकाउंट बिगी क्रिकेट फॉलो गर लिजे प्लीज थाइंक यू सू मच तिल देन गुडबाय ओम शांती